Good afternoon students, welcome to my English handwriting class. Class शुरू करने से पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो बच्चों, आज हम स्मॉल लेटर्स में, स्मॉल alphabets में हम फोर लेटर्स हम आगे लिखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए बच्चों, पिछली क्लास में हमने ए, बी, सी और डी सीखे थे। आज हम ई सीखेंगे, ई, एफ, जी और एच। तो चलिए पहले ई करते हैं। तो ये देखिए बच्चों, यहाँ पर आपको पेंसिल रखनी है और थोड़ा सा हॉरिजेंटल आपको आगे जाना है और ऊपर आपको कर्व करते हुए नीचे की तरफ ऐसे आना है। तो ये बन जाता है हमारा ई। उसके बाद एफ, यहाँ पर हम पेंसिल रखेंगे और थोड़ा सा ऊपर से कर्व करते हुए नीचे आएंगे ऐसे, और इसके कहीं सेंटर में हम हॉरिजॉन्टल लाइन ऐसे लगाएंगे। बच्चों, आप दो तीन तरीके से भी एफ़ को बना सकते हो। एक तो ये है जो वेरी सिंपल है और बहुत ही इजी है, और दूसरा आप कर सकते हो, यहाँ पर आपको पेंसिल रखनी है, ऊपर जाना है, घुमाते हुए आपको नीचे आना है, फिर नीचे थोड़ा सा ऊपर करते हुए आपको ऐसे करना है। तो उसके बाद हम बनाएंगे जी। यहाँ पर पेंसिल रखेंगे और ऊपर की तरफ कर कर्व करते हुए हम वापस ऊपर और फिर नीचे की तरफ और फिर ऐसे कर देंगे। तो ये बन जाता है हमारा जी। उसके बाद एच, यहाँ पर पेंसिल रखेंगे और नीचे आएंगे वर्टिकल में, फिर से ऊपर, फिर घुमाएंगे और फिर वापस नीचे आएंगे। तो ये बन जाता है हमारा एच। तो आज हमने फोर लेटर सीखे, ई, एफ, जी और एच। तो अगली क्लास में हम फोर लेटर्स और सीखेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।